जी हाँ, नेगेटिव और इंट्रोगेटिव सेंटेंस बनाने के नियम में मैंने आपको बताया था कि जहाँ पर helping verb दिख जाए उसके बाद नॉट लगा देते हैं, ठीक है ना। अब सवाल यहाँ ये उठता है कि जिस सेंटेंस में helping verb ही ना हो उस सेंटेंस में नेगेटिव कहाँ लगाएंगे, यानी नॉट कहाँ लगाएंगे, नॉट कैसे बनाएंगे। भाई helping verb दिखेगा नहीं तो नॉट इस्तेमाल कैसे करेंगे और कहाँ लगाएंगे, क्या चीज़ इस्तेमाल इस्तेमाल किया जाएगा। तो मैं आपके जानकारी के मुताबिक बताता चलूँ कि केवल प्रेजेंट इंडिफिनिट, केवल प्रेजेंट इंडिफिनिट और पास्ट इंडिफिनिट, ये दो ही एक ऐसे सेंटेंस होते हैं जिसका दोनों के पॉजिटिव, जिसमें इन दोनों का जो पॉजिटिव होता है, प्रेजेंट इंडिफिनिट का पॉजिटिव और पास्ट इंडिफिनिट का पॉजिटिव, इसमें helping verb इस्तेमाल नहीं की जाती है। प्रेजेंट इंडिफिनिट की जो helping verb होती है वो ये होती है, और पास्ट इंडिफिनिट की, ये प्रेजेंट इंडिफिनिट की helping verb है, ये पास्ट इंडिफिनिट की ये helping verb होती है। इन्हीं दोनों के जरिए, इन्हीं तीनों के जरिए नेगेटिव सेंटेंस में नॉट लगाया जाता है, इनके साथ जोड़ करके लगाया जाता है। और कैसे लगाया जाता है, क्या ट्रिक है, कहां पर डू लगेगा, कहां पर Does लगेगा और कहां पर Did लगेगा, कैसे लगेगा, मैं अभी आपको तुरंत तीन सेंटेंस, केवल तीन सेंटेंस और मात्र आपका दो मिनट, केवल उसी के जरिए मैं आपको बता दूंगा कि कहां पर डू लगेगा, कहां पर Does लगेगा और कहां पर Did लगेगा, ठीक है ना। चलिए बताते हैं। जी हाँ, देखिए पहला सेंटेंस हमारा ये है, मैं वह खाती है। दूसरा सेंटेंस है मैं खाता हूँ। तीसरा सेंटेंस है मैंने खाया। पहला सेंटेंस और दूसरा सेंटेंस ये आपका प्रेजेंट इंडिफिनिट का सेंटेंस है, प्रेजेंट इंडिफिनिट का पॉजिटिव सेंटेंस है, वह खाती है, मैं खाता हूँ। तीसरा सेंटेंस मैंने खाया, ये आपका पास्ट इंडिफिनिट है, ये आपका पास्ट इंडिफिनिट है और ये, ये दोनों आपका जो है प्रेजेंट इंडिफिनिट है, प्रेजेंट इंडिफिनिट है, ये दोनों प्रेजेंट इंडिफिनिट है, ये पास्ट इंडिफिनिट है। अब देखिए इसका निगेटिव या इंट्रोगेटिव कैसे बनाते हैं। देखिए इसी में इसका राज छुपा हुआ है। जब किसी सेंटेंस में, अब देखिए यहाँ पर पहचानने वाली बात यह है कि इस सेंटेंस में, यानी इसमें देखिए main verb में क्या लगा हुआ है, यस। अब जब main verb में यस लगा हुआ है तो हमें यह ढूंढना है कि डू, Does, Did ये तीनों में कहां पर यस लगा हुआ है। तो जाहिर सी बात है डू, Does, Did यहाँ पर यस लगा हुआ है। इसका मतलब जिसमें यस लगा हुआ है हम वही यहाँ पर क्या करेंगे, सी Does नॉट, उसके बाद ईट लिख देंगे। क्यों ईट लिख देंगे? क्योंकि हमने यहाँ पर यस इस्तेमाल कर लिया एक बार। जब यहाँ पर एक बार यस इस्तेमाल कर लिया तो अपने आप उसके बाद इस सेकंड वाले इसमें जो है, इस main verb से हम क्या कर देंगे, यहाँ से एस हटा देंगे। अब आपके समझ में आ गया, पहला सेंटेंस समझ में आ गया कि कहाँ पर हमें Does लगाना है।
अभी तक ये सवाल उठता था ना कि कहाँ पर हम कौन सी helping verb इस्तेमाल करेंगे, उसके बाद नॉट लगाएंगे। देखिए आपके सामने मिल गया यहाँ पर। अब दूसरा सेंटेंस है आई ईट। अब इसका निगेटिव कैसे बनाएंगे, देखिए देखिए बहुत बेहतरीन ट्रिक है। अब देखिए आई ईट, अब ईट में ये देखिए कि ईट ऐसा शब्द है जिसमें कुछ नहीं लगा है। अब इसमें ऐसे क्या चीज़ है जिसमें कुछ नहीं लगा है, देखिए do Does में यस लगा हुआ है, Did एक सेकेंड फॉर्म है, Did जो है ये सेकेंड फॉर्म है और Does में यस लगा हुआ है। केवल Do ही ऐसा बचता है जिसमें कुछ नहीं लगा है। इसका मतलब आई ईट के साथ क्या इस्तेमाल किया जाएगा, I Do not eat. देखिए Do में कुछ नहीं लगा है, ईट में भी कुछ नहीं लगा है, इसका मतलब जहाँ पर कुछ नहीं लगा रहेगा उसमें Do ही इस्तेमाल किया जाएगा। अब बात करते हैं मैंने खाया, आई एट। हमने यहाँ पे देख लिखा हुआ है आई एट, तो एट क्या है, ये पास्ट इंडेफिनिट का सेकंड फॉर्म लगा हुआ सेंटेंस, यानी ईट का सेकंड फॉर्म है एट, ईट का सेकंड फॉर्म एट होता है, ईट एट ईटन, यहाँ पे एट लगा हुआ है। अब ये देखिए कि Do Does Did इन तीनों में ऐसा कौन सा फॉर्म है जो सेकंड फॉर्म है। देखिए ये तो सेकंड फॉर्म हो नहीं सकता क्योंकि Do है, इसमें यस लगा है ये भी नहीं हो सकता, ये Did हो सकता है। Did Do का सेकंड फॉर्म है Did. अब देखिए चूंकि इससे इससे Do एट और Did ये दोनों आपस में मिल रहा है, इसका मतलब हम यहाँ पे क्या लगाएंगे, I Did not, उसके बाद ये एट था, अब चूंकि यहाँ पर हमने Did इस्तेमाल कर लिया सेकंड फॉर्म, तो अब ऑटोमेटिक जो एट था वो अपने फर्स्ट फॉर्म में यानी पहले ही रूप में आ जाएगा, यानी ये बन जाएगा आपका ईट। अब देखिए I Did not eat बन गया। अब देखिए पहले वाले में आपको लगा यस था तो Does लगा दिया, यस था तो Does लगा दिया, इसमें कुछ नहीं था, इसमें भी कुछ नहीं था Do में, यहाँ पर सेकंड फॉर्म था, यहाँ पर भी देखिए सेकंड फॉर्म है, ऑटोमेटिक यहाँ पर देखिए चीज़ें लग गई। अभी तक ये सवाल उठता था ना कि कहाँ पर क्या लगाना है, तो भैया इस चीज़ को याद कर लीजिए, Do Does Did, ये Do फर्स्ट फॉर्म है, ये इसका यस फॉर्म है, ये इसका सेकंड फॉर्म है। तो ये देखिए यहाँ पर वही चीज़ आ रही है, यहाँ पर, यहाँ पर इसका यस है, यहाँ पे इसका सेकंड है, यहाँ पे इसका फर्स्ट, फर्स्ट फॉर्म है, यहाँ पे यस है और यहाँ पे इसका सेकंड फॉर्म है। सेम वही चीज़ है। इस तरीके के सेंटेंस हमेशा आते रहेंगे और हमेशा आपको मिलते रहेंगे, जहाँ पर यस लगा हुआ है, जहाँ पे सेकंड फॉर्म लगा रहता है, जहाँ पे फर्स्ट फॉर्म लगा रहता है। तो आप केवल इन तीनों चीज़ को याद कर लीजिए, समझ लीजिए बस, उसके बाद आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। I hope ये चीज़ें आपकी और ये ट्रिक आपको बहुत आसानी से बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा कि कहाँ पर Do लगना, कहाँ पर Does लगना, कहाँ पर Did लगाना है। अब ये helping verb मिल गई आपके पास, आपको नॉट मिल जाएगा, उसके बाद आपको नॉट लगा देना है बस। बहुत अच्छे तरीके से हमने समझा दिया है। I hope आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी। इस तरीके की बहुत सारी जानकारी और ट्रिक के लिए हमारे चैनल को आप ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।